आंवले और हरी मिर्च का ये चटपटा सा तीखा सा achar आपके खाने में तो चार चाँद लगाएगा ही और साथ में बहुत ही सेहतमंद भी होता है। Welcome है आपका Samad's Kitchen में। आधा किलो आंवले और 200 ग्राम हरी मिर्च लेकर के मैंने धो कर के साफ़ कर लिया है। अब इन आंवलों को डालेंगे एक कढ़ाई में, बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसमें, बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि थोड़े ही पानी में इसमें स्टीम बन जाएगी। एक चम्मच नमक और एक चम्मच शक्कर। शुगर डालने से थोड़ा सा टेस्ट अच्छा हो जाता है इसका। और इनको अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम ढक करके पकाएँगे तकरीबन 15 मिनट तक, जिससे कि आंवले हमारे गल जाएं। अब यहाँ पर मैंने मसाला भूनने के लिए रखा, पर उसमें मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये कैमरा ऑन ही नहीं हुआ था। तो ये जो अचारी मसाला है मैं आपको बता देती हूँ कि क्या-क्या इसमें डालना है और जो मिस्टेक हुई है उसके लिए I am sorry. तो यहाँ पर मैंने लिया है एक चम्मच मेथी दाना, एक बड़ा चम्मच भर के है धनिया के साबुत धनिया, डेढ़ चम्मच के करीब ज़ीरा है और एक बड़ा चम्मच यानी कि वन टेबल स्पून काली सरसों के दाने और एक बड़ा चम्मच ही मोटी वाली सौंफ है। इन सभी को हम रोस्ट कर लेंगे जब तक कि खुशबू नहीं आती। तो डेढ़ से दो मिनट में हो जाएगा और इनको धीमी आंच पर ही भूनना है। बस जैसे ही मसाले भुन जाएंगे इनको ठंडा करेंगे और इस बीच आंवले भी हमारे गल गए हैं तो गैस को बंद कर देंगे और थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अभी इस बीच मसाला ठंडा हो गया है तो इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो थोड़ा सा दरदरा पाउडर ही हमें इसका चाहिए, एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाएंगे। तो आप achar खाने के शौकीन हैं ये नहीं, या आपको चटपटी चीज़ें खाना पसंद है या मीठा पसंद करते हैं, जो भी है ज़रूर कमेंट किया करिए। और इस बीच हमारा अचारी मसाला तैयार हो गया, बहुत ही खुशबू वाला। अभी ये आंवले थोड़े ठंडे हो गए हैं तो अब हम क्या करेंगे, इनके सीड्स को निकाल देंगे। तो हल्का सा आप ऐसे प्रेस करेंगे ना तो इसकी सारी फाँकें निकल आती हैं, कुछ इस तरह से। सारे बीजे निकाल दिए हैं मैंने और ये फाँकों को अलग कर लिया है। अब उसी में मिर्च डाल दी जिनकी मैंने डंठल निकाल लिए थे और सुखा करके मिर्चों को लिया था। एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच ही है नमक और एक छोटा चम्मच है काला नमक, एक छोटा चम्मच मैंगो पाउडर यानी कि अमचूर पाउडर और एक कप सरसों का तेल लिया है, इसको गरम कर लेंगे। तेल के गरम होते ही इसमें डाल देंगे गैस बंद करके ये हींग एक आधा चम्मच और साथ ही डाल देंगे कलौंजी एक चम्मच। इससे इसका सारा फ्लेवर इस ऑयल में आ जाएगा। और अब इस गर्मा गर्म तेल को इस achar पर हम डाल देंगे। तो इससे क्या होगा, ये जो हमने कच्चे मसाले डाले हैं जैसे हल्दी पाउडर और ये मिर्च पाउडर, तो ये भी इसके साथ इसकी हीट में थोड़े पक जाएंगे। इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे।
और जो अचारी मसाला बनाया है उसको भी डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। तो देखा आपने कितनी आसानी से ये achar बन गया। आप इसको एक दो घंटे रखने के बाद खाएं तो थोड़े से फ्लेवर्स अच्छा हो जाएगा, अदरवाइज़ इसको आप अभी भी खा सकते हैं। और बाकी अगर आपके पास धूप है तो दो तीन दिन धूप दिखा लीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ऐसे भी इसको स्टोर कर सकते हैं। एक सूखे और बिल्कुल साफ़ जार में इसको स्टोर करें ठंडा होने के बाद। और आपको लगता है कि धूप नहीं है तो फिर तेल से इसको डुबो दें, तो क्या होता है तेल भी प्रिजर्वेटिव का काम करता है, achar सड़ेगा नहीं, सालों साल तक आप इसको खा सकते हैं। और बस जब भी यूज़ करें तो सूखा चम्मच ही यूज़ करें, इसमें मॉइस्चर ना जाने दें, एयर टाइट कंटेनर में रखें। इस तरह से achar आप काफ़ी दिन तक इसको बचा सकते हैं और इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो ये तैयार हो गया है हमारा आंवले और हरी मिर्च का achar, जो कि बहुत ही टेस्टी है और बहुत फ़ायदेमंद है। कहा जाता है कि एक आंवला ज़रूर आपको रोज़ डाइट में लेना चाहिए, तो ये एक बढ़िया तरीका है आंवला खाने। अगर आप और भी achar की रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपकी चॉइस का achar बनाने की कोशिश करूँगी। देखते रहिए Samad's Kitchen ऐसी मज़ेदार और बहुत आसान रेसिपीज़ के लिए। Thank you so much.